दमण दीव लोकसभा सीट के निर्दलीय उम्मीदवार उमेश पटेल दमन के विभिन्न सोसाइटी में पूर्ण जोर से चुनाव प्रचार कर रहे हैं। सोसाइटी में चल रहे चुनाव प्रचार में उमेश पटेल को जबरदस्त प्रतिसाद मिल रहा है। दमन दीव में ऐसा पहली बार हो रहा है कि कोई लोकसभा चुनाव का प्रत्याशी सोसाइटी विस्तार में हर एक बिल्डिंग में चढ़कर लोगों से मुलाकात कर रहा है। उमेश पटेल के इस चुनाव अभियान से सोसाइटी के लोग काफी प्रेरित हो रहे हैं और एक खुशी जता रहे हैं कि प्रथम बार लोकसभा चुनाव का प्रत्याशी हर एक फ्लैट पर हर एक लोगों से मुलाकात कर प्रचंड जीत दिलाने की अपील कर रहा है। उमेश पटेल ने लगभग दमन की सभी बिल्डिंगों की सीढ़ियां चढ़ चुके हैं और यही वजह है कि ग्रामीण विस्तार के साथ साथ उमेश पटेल को शहरी विस्तार में भी लोगों का जबरदस्त साथ और सहकार मिल रहा है। निर्दलीय उम्मीदवार उमेश पटेल सोसाइटी के लोगों से मुलाकात कर उनकी हर एक समस्या का समाधान दिलाने का वादा कर रहे हैं। साथ साथ उमेश पटेल समस्त समाज को अपने विजन के विषय में समझा रहे हैं। साथ ही उमेश पटेल सभी जगहों पर सत्ता पक्ष की विफलता और विपक्ष की नाकामी को जन जन तक पहुंचा रहे हैं और खुद के द्वारा चलाए गए अभियान और संघर्ष के बारे में लोगों को जानकारी देकर इस लोकसभा चुनाव में लोगों से समर्थन मांग रहे हैं। साथ ही लोगों को अपने चुनाव चिन्ह प्रेशर कुकर को वोट करने की अपील भी कर रहे हैं। उमेश पटेल के इस प्रकार के चुनाव प्रचार से प्रेरित होकर समस्त समाज के लोग उमेश पटेल को भरपूर समर्थन कर रहे हैं।